आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल कंप्टीशन प्रिपरेशन पर दोस्तों सीडियस का पेपर जो मैंने साल करवाया था आपको 25 के राउंड कोश्चन्स करवा दिये थे इस वीडियो में भी हम 25 कोश्चन्स करेंगे हम टोटल जो सीडियस 2020 में पूछ कर जाएगा आप जाके वो देख सकते हैं और आपको दोनों पार्ट पर बिदियव परर दिया PayPal दे लांडर पर जो सकते हैं वाहाँपर कुछी भी सब्सक्राइब करते हैं और बहुत सारी चीज़ें अपने डाउट वगेरा भी पूछ सकते हैं तो चले स्टार्ट करते हैं कहा गया है यह राइट सर्कुलर सिलेंडर जस्ट इंक्लोजेजा इस फियर यानि कि एक सिलेंडर इस प्रकार है जो सिर्फ गोले के चारो तरफ आता है जैंजी अगर ये गोला है तो वो कुछ इस प्रकार के रखा गया है ठीक है इस प्रकार से यह सिलेंडर है आपका ध्यां से देखेंगा तो आप समझपाएंगे ठीक है कहा गया कि P गोला का सतह चेतर है, अगर सतह' चेतर की बात की जा यहां का मतलब क्या हो गया की, सतह' चेतर क्या होता गोले का सरफेस एरिया 4 pi р square, यह होता है सतह' ही और यह 4 pi R square बराबर आपको दिया गया है P, तो यहां से आप R square निकाल लेंगे P by 4 pi हो गया, यह हम कर सकते है आर बराबर हो गया अंडर रूड में पी बाई फोर पाई ठीक है यानि कि अब जो वो है क्या कहते हैं आपका बेलन है उसकी भी तरिज्जा इतनी होगी तभी तो यह इसको चारो तरफ से टेच करेगा और आपको पता है कि अगर यह केवल और केवल गोले को घेरता है तो इस क्यू चाही गोले के ब्यास के बराबर हो जाएगी यानि यह बराबर हो जाएगा टू रूड पी अपान फोर पाई यह हम कह सकते हैं फोर बाहर आएगा तो वन बाई टू दे देगा यानि कि यह हो जाएगा अंडर रूड में पी बाई पाई ठीक है अब आप से कहा गया क कि क्यू बेलन का घुमाओदार सते चेत्र है, घुमाओदार बोले तो, आपसे सीधे-सीधे दिया गया है, कि curved surface area, और बेलन के लिए curved surface area क्या होती है, आप कहेंगे 2πRH, यानि 2πRH is equal to आपको दिया गया है कितना Q, तो value put कर दिजिए, यानि 2 into π, पाई अच्छे प्रस्ट है इन्टू आर तिरी जा आर कितनी आई थी अंडर रूट पी अपान फोर पाई और इन्टू कितना एच यानि कि अंडर रूट में पी अपान पाई इस उकोल टू कितना आ गया क्यों ठीक है अब यहां से इसको सॉल्ब कर लीजिए आपका अंसर आ जाएगा फोर बाहर निकलके इससे कड़ जाएगा यानि पी बराबर आगया तो आपको समझ में आ गया पी और क्यों में क्या रिलेशन है ऐसे प्रस्ट आपको देखने को मिले सी डियस के एकजाम में अगले प्रस्ट पर आत कहा गया अग्या एबी सीडी इस ये क्वाड् अब और में क्या कि रिलेटे लेवी सीडी जहान दीजेगा रेएगे लिजिएगा अर्य में करेम वी सी और कुछ इस प्रकार से डिया गया व,कुछ पता नहीं पस इतना दिया गया कि डिये ए हर आपको बाकी सारे भुजाय दी गएगि आपको निकालना है आपको क्या करना है इन दोनों को मिला देना है अगर यह 20 है यह 12 है तो यह कितना हो जाएगा यह अंडर रूड में कितना हो जाएगा 400 आप से कहा गया इसकी एरिया निकालनी है तो इसकी बात करें किसके लिए कि a dc के लिए आपको पता है कि एरिया कितनी हो जाएगी एरिया यह सम्दी बाहुतिर भुज बन गया जिसकी 2 समान बुजाएं 20 है और एका समान बुजा 4 रूट के विज़ा चाहरोट के लिए तो इसकी एरिया आप अगर निकालेंगे तो इतना आजाएगा तो आप निकालिए भी वाइफ और यानि कि रूट रूट 34 यानि कि रूट 34 अंडर रूट में 204-204a square तो 4 into 400-a square यानि कि कितना हो गया 544 तो इसको सॉल्ब कर लीजिए हो गया 120 प्लस अंडर रूट में 34 और फिर अंडर रूट में यह 16ANS-544 यानि 1056 अब इसका वर्गमूल निकाले तो 34 का वर्गमूल लगभग 6 के बराबर हो जाएगा 156 का वर्गमूल लगभग 32 का स्क्वाइर कितना होता है 32 का स्क्वाइर 900 और 1214 होता है यानि कि इसको लगभग 32 मानिए तो यह कितना हो जाएगा 6 module-1292 यह हो गया बताना था ठीक है इसी वजधत से इन्होंने अनुमाणिद दे दिया था समझ आग्या अगले प्रैशन पे में कहा गया कि यक्स की वार्शी का य की तुलना में बीस 30स at33 हम ले लेते हैं कि एक्स किया जो है वाई की आइक तुलना में घ्स तो आपको सबसे पहले 34567 संख्या निकालनी पड़ेगी उसके लिए हम लेंगे इनका हैल्सियम तो तीर और चे skोगा औरशे को गया और इसकर 12 हो गया बारह पंचे 506 42 हईनका क्या हो गया हो घ्र संख्या होगया है अब आपको पूर्ण हर्ण इसको अगर हम ऐना है तो आप करेंगे 2 गुड़े 2 गुड़े 3 गुड़े 5 गुड़े 7 आपको पता चल गया दो गुड़े दो गुड़े तीन गुड़े पांच गुड़े साथ अब आपको इसको पूर्ण वर्ग बनाना है पूर्ण वर्ग बोले तो दो का तो स्क्वाइर बन रहा तिरि SO3 3090 कीटा होता है 441 डूवल जीरो आपकी संख्या कितनी आगे 441 डूवल जीरो आप ऐसे भी खर सकते थे इसमें देखते कौन सी संख्या पूर वर्ग बन रही है जो होती वहीं हो जाती तो ये भी थी ये भी थी अब आपको सबसे छोटा निकालना था तो आपको पता है इसमें से चार भाग दे देंगे यानि यह हो जाएगा तो आप यह एलसें बिना निकाले ऑप्सन से भी कर सकते थे ठीक है अगले कहा गया निमलिखी चित्र में च्छायंकित भाग का छेत्रपल ग्याद करना है यानि एरिया निकालनी है किसका कलर्ड रीजन का ध्यान दीजेगा अगर हम ड्रा कर दें क्या इसको सेंटर माने यह बेसिकली आयत है थोड़ा फीगर घूम गया है ठीक है आमने सामने की आयत है तो यह मिड़ पॉइंट होगा इसका और यह अगर यह अगर तीन है तो यह भी तीन हो जाएगा यानि आपको त्रिज्या निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी यह सम कोड त्रिभूज बन रहा है यह यहाँ पर कोड कितने का बनेगा आप लगा लिजे तो आप कह पास आगे त्रिज्या और आपको पता है कि इसका सेक्टर का वो निकालना है एरिया तो अगर हम इस सेक्टर का एरिया निकालकर इसमें से इस ट्राइंगल का एरिया घटा दें तो हमारा कलर रीजन आ जाएगा यानि कि हमें आपको पता यहाँ पर कोड कुल कितना बन रहा यानि इसका एरिया हो जाएगा वन बाइठी पाई आर स्क्वाइर आर की वैलू है शिक्स एरी सिक्स का स्क्वार थर्टी सिक्स माइनस तिर्भूज का चेथफल कितना हो जाएगा एक बटे दो गुड़े आधार छे रूट तीन गुड़े उचाई तीन यानि कि यह हो गया यह हो गया बारा पाई माइनस नौ रूट तीन ठीक है तो यहां से तीन कॉमन ले लिजे यानि फॉर पाई माइनस ठीरी रूट थिरी स्क्वार सेंटिमीटर आपका अंसर आजाएगा समझ आगया आपको क्या करना है बेसिकली देखे यहां से इसको मिला देंगे केंद्र प्रशन है अनुमानी ओपाई chilly आप से कहा गया है कि क्या निकालना है obtaining HERE भाग का चेत्रफल तो आप देखे इसका विकड कितना हो गया दस कुकण और जो विकर्ण होता है किसी बिरत्त के अंदर बने आयत का वो क्या होता है व्यास के बराबर होता है तु हचो पPS 15 पाइए माइनस अनतालिस यानि 25 गुड़े तीन दसमलों एक चार पचीस चोको सो पचीस करना मचीस दस पने अतीस 25 तीज तिया पचात्तर वतीन अठात्तर ठीक है सही गुड़ा कर रहे हैं माइनस अनतालिस जैनि कि यह हो गया 30 दसमलों 5 सेंटीमेटर स्कुर्ण आपका एर घटा देंगे खतम हो जाएगा प्रश्णी अगले प्रश्ण पर आते हैं एक मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्ण है बहुत ध्यान से देखेगा कॉंसेप्चुल प्रश्ण है कहागे यह दी संख्या 10 के पावर यहन-1 के एक प्राकृतिक संख्या है तो प्राकृतिक संख् होता है अगर हम बात कर दस के पावर एक माइनश एक कि इतना होता है नौ स्के आइस इसके अंको का यूग नौता है तो यहां पर कितना हो जाएगा तो 9 गुड़े चार योग आ जाता यानि कि 10 के पावर जितना होगा 10 के पावर जितना होगा यानि 10 के पावर अगर 1-1 के बाद करें तो इसके अंको का योग कितना हो जाएगा 9 into 1 9 into 1 आप यहाँ देख पारे हों कि 10 के पावर 4-1 का योग आधर को सुँश्टाइन और धोगे जूए इसाओ और नोगी। प्रस्ट्द फॉर्शंच में पूछा थे यह सारे प्रस्टों होते आपके पेपर में आ जाते हैं आपके चिलाने लगते हैं बहुत कटीन है बस concept नहीं जानते हैं वो ट्रिक के भरों से बैठे रहते हैं तो नहीं कर पाते हैं बस आपको concept सीखना है ठीक है प्रस्ण को गौर से देखें कहा गया क्या कहा गया है कि yyx is equal to 6 and zyx is equal to 5 आपको value नि एक साड़ा साभी प्रशन हमने कर लिया लाइन एंगल का अगले प्रशन पर आते हैं देखिएगा ध्यान से देखिएगा कहा कि दिये गे चित्र में तीन अर्धिबृत हमें दिख रहे हैं तीनों अगर ए और सी के बीच की दूरी कितनी है अठाइस है यह फेसी का मदबिन्द हो यानि यह 14 हो गया तो यह भी 14 हो गया अगर तीनों अर्धिबृत का कुल शेतर पर अब आपको पता है कि पहले अर्धिबृत का शेतर पर हाफ इंटू पाई और सिम lass नरी इसका भी हो जाएगा यानि इसका दो इसका बराबर हो गाया इसका दो गुना और इसका इरिया हो गया तो आप इसको सौल कर लिजें पाई बाइटू कामन ले लिजे यह नि कि होगा 14 का स्कॉएर प्लस साथ का स्क्वायर, उन्चास दूना अठान नवे, यानि की हो गया बाईस बटे चोदा, इंटू एक सो च्वायर प्लस अठान नवे, चोदा से कटेगा, यह चोदा दे देगा, और यह साथ दे देगा, यानि बाईस गुड़े इक किस, यानि कि 462 square unit आपका area समझ आ गया 462 square unit आपका area आ गया अगले प्रशन पर चलते हैं इस प्रशन को गौर से देखिए गौर से मतलब वो नहीं है कातिल नहीं है लेकिन गौर से देखना है आप देखिए यह इसका क्या है यह कितना होज़ेगा 180 minus 1 धन 2 यह क्या होज़ेगा 180 minus 3 धन 4 यह कितना होज़ेगा 180 minus 5 धन 6 यह 180 minus 7 धन 8 क्यूंकि क्या है यह इसका तीसरा कोण है तो अगर यह 180 minus 1 धन 2 है तो यह कितना होज़ेगा 180 minus 1 धन 2 similarly ये कितना हो जाएगा 180-3धन4 similarly ये कितना हो जाएगा 180-5धन6 and similarly ये कितना हो जाएगा 180-7धन8 सब को जोड़ दिजिए सब को अगर हम जोड़ेंगे तो हम कहेंगे कि इस चतुरभुज के लिए हम अंता कोड़ों को जोड रहे हैं और आपको पता है कि मतलब चतुरभूज के अंता कोड़ों का योग 360 होता है तो यह 180, 180, 360 से कड़ गया यानि कि 360 माइनस 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0 आ गया यानि हम कह सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, बराबर 360 हो जाएगा समझा गया अच्छा प्रश्ण था लाइन एंगल से हमने अभी तक कोई प्रश्ण नहीं किया था तो मैंने सुचा इसका भी सीडियस से जो प्रश्ण आया है वो करवा दिया जाए अक लिए प्रश्ण पर आते हैं कहा गया कि यह पी क्यू और आरेस रेखा है समांतर है एफ बराबर 95 दिया गया थोड़ा सा जूम कर लीजिए आपको निकालना क्या है यहाँ पे यहाँ पे हमें निकालना है एबी सी की वैल्यू निकालने अगर यह पंचानव है तो आपको पता यह भी पंचानव होगा क्योंकि यह एक आंतर कूंड हो जाएंगे कितना हो गर 70 क्योंकि एक रेखा पर एक साइड में बने कोड़ों का योग एक स्वस्थियंस होता है अब आपको पता है 95 तिर्भुच बी जी एच के लिए बाहिकोड है यानि कि एंगल यहां पर एजी एच ही जुकल 20 यानि 25 यानि सेकेंड और अपसन आपका अंसर हो जाएगा अगले प्रशन पर आते हैं कहा गया कि इन में से सबसे बड़ी संख्या कोह नहीं है अब देखे हम सबसे पहले दो के पावर वाले को सॉल्फ करते हैं तो दो के पावर हम लिए सकते हैं दो के पावर अगर 2 लिख यह हम ऐसे कहें 2 के पाउट 211HHHH ठीक है यायनि कि हम कह सकते हैं कि ईना हो जाएगा चाールák चार 4000 के पाउट 1111 अधिया जिक है जार सुंध लिखे लेजे लिखे मह हैं अब हमं लिखे एक प्रक्रोच निकाल लें यानि यहां से चार पाउट ग्यारा सो दस ग्यारा सो कितना चार से भाग करिया इसमें यह हो गया ग्यारा सो चार दुनिया आठ और चार सते अठाइस हाँ ग्यारा सो चार के पाउर ग्यारा सो अगर हम निकाल ले हो इन्टू चार के पाउर ग्यारा लिख दे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब इसको हम लिख ले रहे है 4 के power 4 के power कितना 1100 को क्या लिख सकते हैं 1125 बचेगा तो यानि कि आपका आजाए कि 1155 275 ठीक है और इन्टु 4 के power 11 अब 4 के power 4 क्या होता है 296 296 के power 275 और इन्टु 4 के power 11 आपका बचा है यानि कि यह संख्या आपका इससे बड़ी हो गई इससे बड़ी हो गई इससे भी बड़ी हो गई ठीक है अब बचा क्या ये वाली संख्या बची है एक बार इसके power 5 लगा के देखिए तो 296 के power 5 अगर हम लगा देंगे यानि कि यह इससे भी बड़ी हो गई अब बची कौन से संख्या है यही इसी की वैलू हम निकाल रहते हैं अगर यह सबसे बड़ी है इससे भी बड़ी इससे भी बड़ी यही हो जाएगी तो आप याद रखेगा कि टू के पावर टू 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 सबसे बड़ी संख्या हो जा अब 0 से 50 के बीच कौन कौन सी प्राइम नंबर से तो आप कहेंगे 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 और 37, 31 और आपका क्या बचा 31, 37 और आपका बचा 41, 43, 47 यह हो गई प्राकृतिक संख है तो प्राइम नंबर से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, क्यारा, बारा, तेरा, चोधा, पंदरा यहनि एन, एम की वैलू हो गई 15 और कहा गया यहन जो है वो 50 से 100 के बीच की यहनि एन में कौन कौन सी आएंगी तिरपन, 69, 61, 67, 71, 73 और आपका कौन सा आजाएगा 89 और 83, 89 और आपका आजाएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस यहनि एन बराबर आगया दस अब आपसे पुछा गया एम माइनस एन तो एम है पंदरा, एन है दस तो पंदरा माइनस दस पांच हो जाएगा ठीक है अगले प्रशन पे आते हैं, कुछ लोग पुछते हैं, इसकी कोई सौल ट्रिक नहीं होती, नहीं, प्राइम नंबर्स की कोई सौल ट्रिक नहीं होती, यह देखें कहा गया, A by B बराबर इतना, B by C बराबर इतना, C by D बराबर इतना, D by E बराबर इतना, तो आपको वैल्यू निकालने है A by C, अपान D E F की, आप देखें, A लिखेंगे, B लिखेंगे, C लिखेंगे, D लिखेंगे, E लिखेंगे, और E F लिख देंगे, लास्ट में, अब इसको solve करिया, तो A की वैल्यू, 1, 3 इसका अनुपाद, 2, 1 इसका अनुपाद, 1, 2 इसका अनुपाद, 3, 1 इसका अनुपाद, और 1, 4 इसका अनुपाद, खाली जगे, तो 3, 3, 3 भर देंगे सम्में, खाली जगे, 1, 1, 1 भर देंगे, सम्में, खाली जगे, दो भर देंगे यहाँ पर खाली जगह एक अब यहाँ पर देखे खाली जगह दो भर देंगे यहाँ पर एक एक भर देंगे यहाँ पर तीन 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 जिसके आगे खाली जगह वही उस पर कभजा कर लेगा यहाँ पर एक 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 कर देंगे ठीक है आप सब का गुड़ा कर ल सब की वैली आपकी आगई T3 से सब कट रहे हैं 3爸爸 हो गया दो छे से दो आथ अब से पूछागिया ABC आप ड़ाइं इन तीनों को गुड़ा तो कर ये दो गुड़े चे गुड़े यह गालना था यानि वैल्यू निकालनी थी तो आपने वैल्यू निकालनी तीन बटे आठ अगले प्रस्ण अच्छा है कहा गया मड़िदा अपको साइड लेंथ दी गई है तो सबसे पहले आप यस निकालेंगे यस बराबर क्या होता है इन तीनों का योग बटे दो यानि हाफ हाफ इन सबका योग निकालेंगे तो x by y दो बार आ जाएगा एक मिनट योग निकालना है रूट नहीं निकालना है तो हो जाएगा टू टाइम साफ x by y plus y by z plus z by x यह हो गया योग इनका दो से कट जाएगा यानि s की वैलू आगए अब आपको पता है एरिया क्या होती है अंडर रूट में s यानिकी इतना पूरा x by y plus y by z plus z by x into s minus a यानिकी x by y यहां बचेगा x minus y फिर s minus a s minus b यानिकी यहां पर कितना बचेगा y by z और फिर इसमें से इसको घटाएंगे तो यह z by x बच जाएगा y से y कर जाएगा z से z x से x यानि आपका आ जाएगा area is equal to under root में x by y plus y by z plus z by x आपका correct option हो जाएगा c समझा गया समझा रहा है ना चैलिए अगले portion पर चलते हैं कहा गया इसकी value कितनी होगी अब आपको पता है c x plus 10x नीचे दिख रहा है c x minus 10x से उपर नीचे गुड़ा कर देंगे तो यह c x minus 10x का whole square बन जाएगा कौन सा यह हो जाएगा c x minus 10x का whole square और अपान नीचे क्या आ जाएगा c x minus 10x जिसकी value 1 होती है यह बाहर आके c x minus 10x दे देगा ठीक है अब c x minus 10x है तो आप इसको देख लिजे अब इसमें अगर हम से देखे एक काम करते हैं इसमें c x plus 10x से उपर नीचे गुड़ा यानी c x plus 10x से गुड़ा कर दीजे और c x plus 10x से भाग कर दीजे कोई फर्क नहीं आएगा और आपको पता है c x minus 10x into c x plus 10x से इसकी स्क्वार एक्स माइनस टैनी स्क्वार एक्स हो जाएगा जिसकी value 1 upon c x plus 10x बस खतम हो गया तो आपका c option correct हो गया अगले question पर आते हैं कहा गया कि which one of the following is the largest divisor of 3 to the power x plus 3 to the power x plus 1 plus 3 to the power x plus 2 आप इसमें 3 के power x common ले लिजे तो बचेगा क्या 1 plus 3 के power 1 plus 3 के power 2 यानि कि आपका बचा 3 to the power x into 3 दुनी 3 का स्क्वार नो 3 बारा एक तेरा अब आपसे पूछा कि सबसे बड़ा divisor कौन सा होगा तो आप कहें कि 13 यहां आ रहा है और अगर यक्स कोई प्राकृतिक संख्या है यानि x बराबर कितना हो सकता है एक हो सकता है एक बराबर एक हो सकता है प्राकृतिक संख्या दी गए तो एक बराबर अगर एक है तो यह 3 गुड़े 13 हो जाएगा यानि 49 से डिवाइड होगा अब आप से कहा गया 117 भी दिख रहा है 49 भी दिख रहा है यानि कि 3 की कोई भी value होगी तो वो किस से divisible होगा 13 से तो divisible होगा ही होगा और प्लस 3 एक और आएगा अब आप कहेंगे जी 117 से क्योंने क्योंकि एक्स की value एक भी तो हो सकती है यानि कि सबसे चोटी एक्स की value रख लीजिए तो एक रखेंगे तो यानि सबसे चोटी संख्या जिससे बड़ी संख्या जिससे डिविजबेल होगा 49 होगा 49 हो जाएगा 117 से भी हो सकता है लेकिन इन केस यक्स बड़ा हो एक से यक्स बरापर दो होगा तब है डिविजिबल होगा अधरवाई नहीं होगा ठीक है अगले प्रशन पर आते हैं समझ में आ गया न क्यों 49 क्यों 117 नहीं ठीक है यह प्रशन देखिए कहा गया पहद इसमे का योग अगर ए और भी मूल है तो मूलों का योग ए प्लस भी वराबर होता है माइनस भी बाइए माइनस इसका मतलब माइनस आप एकस का गुड़ांक यानि कि ए प्लस भी वराबर हो गया माइनस के ठीक है और मूलों का गुड़नफल क्या होता है सी भाइए यानि ए बी बराबर आपका आ गया कितना एबी बराबर हो गया माइनस पंदरा आपको पता चल गया एबी बराबर माइनस पंदरा और ए माइनस बी बराबर कितना है आठ है तो आप कहेंगे ए बराबर पांच हो गया बी बराबर माइनस तीन हो गया ठीक है ए बराबर पांच भी बराबर कितनी हो गई तो के की positive value कितनी हो गई दो तो आपका 2 इसकी positive value हो जाए यहाँ पर ध्यान दीजेगा यहाँ पर पूझा के का सकारात्मक मान क्या है तो सकारात्मक मान तो 2 है उसके आगे negative sign आ रहा है बस यह बात अगले question पर आते हैं अगला question कहा गया है what are the values of p and q respectively if x-1 x-2 divide इसको divide करते हैं आपको मैंने बताया है इस तरह का question मैं करवा चुका हूं कि अगर कोई polynomial है जिसको x-1 divide करता है तो उसमें x-1 बराबर 0 यानि x बराबर एक रखने पर उसे टिस्पाई करेगा यानि 0 देगा और x-2 अगर इसका गुड़न खंड है तो x-2 बराबर 0 यानि x-2 रखने पर भी यह 0 हो जाएगा तो रख दीजे धर अधर तो x-1 रखेंगे तो यह हो जाएगा 1 plus 4 plus p plus q is equal to 0 यानि हमारा यहां से p plus q बराबर आजएगा माइनस 5 ठीक है और अगर हम x बराबर माइनस 2 रखेंगे तो रख दीजे यह हो गया माइनस 8 plus 16 minus 2p plus q is equal to 0 यानि कि हम कह सकते है 2p minus q is equal to 8 ठीक है तो यह first हो गया यह second हो गया ठीक है अब आप से कहा गया था p और q की value हम सही कर रहे है 2p plus q 2p minus q is equal to हो जाएगा 8 ठीक है अब देखिए अगर हम इन दोनों को जोड़ें तो equation 1 plus 2 करें तो 3p is equal to कितना आ जाएगा 3 यानि p is equal to 1 हो जाएगा और p is equal to 1 तो यहाँ पर put कर लेंगे तो q is equal to minus 6 हो जाएगा यानि p की value 1 q की value minus 6 है यानि first option आपका correct हो जाएगा ठीक है और अगले question पर आते हैं अब scf है अगर x plus k इसका scf है इट मींस की x plus k इसका factor है अब अगर x plus k इसका factor है ध्यान दीजेगा x square plus 5 x plus 6 का factor क्या होता है x plus 2 into x plus 3 factor करना नहीं आता है तो हमारी एक वीडियो पढ़ी है आप जाके देख सकते हैं और x square plus 8 x plus 15 किसका factor है इसका factor क्या है x plus 3 into x plus 5 और आपको पता है कि इसका scf दिया गया है यानि scf इसका क्या हो जाएगा जो common आ रहा है यानि x plus 3 तो x plus 3 इसका scf हो गया हो यहीं बराबर दिया गया x plus k क्योंकि दो संक्याओं का एक ही scf हो सकता है और x plus 3 हमने निकाला हो दिया गया था x plus k यानि k बराबर यहां से आ गया ठीक है अगले प्रशन पर चलते हैं एक और प्रशन आपको अच्छा दिख रहा होगा कहा गया कि इसकी इसमें समी करण में कोई equation है जिसकी value है equation क्या दिया गया है x to the power root x is equal to nth root of x power x तो आपको n की value निकालनी है वो x की value निकालनी है अगर समाधान पूछागे तो यह x की value आगी n के form में देखे x के power root x आप दोनों पच्छों का log ले लीजिए तो यह हो जाएगा log x to the power root x is equal to nth root of को कह x के power x by n अरे आपको पता है nth root क्या होता है one by n हो जाता है अब आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा log m के power n is equal to n log m क्या होता है n log m यहाँ इसी प्रकार यहाँ पर क्या हो जाएगा तो यह हो गया root x log x minus x by n log x is equal to 0 आपको पता है log x common आ रहा है यानि log x common ले ले लेंगे तो बचे गया root x minus x by n is equal to 0 तो यहाँ से अभी कुछ लोग कहेंगे कि log उसमें नहीं है syllabus में नहीं है syllabus में नहीं है लेकिन यह question तो syllabus में है करेंगे फिर कैसे करोगे देखे अब यहां से अगर दो संख्याओं को गुड़नफल 0 है तो वह संख्या अलग-अलग 0 के बराबर होंगी या कोई x संख्या 0 के बराबर होगी तो हम दोनों को अलग-अलग बराबर करते है यह अगर log x बराबर 0 है log x is equal to 0 तो आपको पता log 1 की value 0 होती है यानि x is equal to 1 दे देगा और अगर यह bracket 0 के बराबर है यानि root x minus x by n बराबर 0 है तो हम कह सकते root x बराबर x by n या हम कह सकते root x is equal to n या हम कह सकते x is equal to n square x की दो value आई एक n square एक एक तो आपका solution क्या बन गया एक और n square first option correct हो गया done तिर्गो में एक प्रश्ण minimum value का आया कहा गया 25 कॉसेक square x plus 6 square x की value क्या होगे ध्यान दीजिएगा minimum value सबसे कम value यानि least value पूछा गया आपको पता है 25 इंटू कॉसेक square x क्या होता 1 प्लस quarter square x ठीक है और अब आपको minimum value find करनी है minimum value के case में क्या हो जाएगा इसकी value अगर minimum हो जाती है तो हमारे पूरे इसका 26 plus 10 square x plus 25 square x की value minimum हो जाएगी और इसकी minimum value के लिए आपको पता है a 10 square x plus b square x की minimum value होती है 2 root a b 2 root a b यानि कि इसकी minimum value हो जाएगी 2 root a b यानि 1 into 25 यानि इसकी value हो गई minimum value 10 यानि इस पूरे की minimum value की अगर बात करें तो अगर इसकी minimum value 10 है तो पूरे की 26 धंदस यानिकि आपका 36 आंसर हो जाएगा ठीक है तो 36 आपका correct option हो गया बी option correct हो गया अगले question पर आते हैं कहा गया on a plain area there are two vertical towers separated by 100 feet apart the sorted tower is 40 feet tall ये pole of length 6 feet stands on the lines joining the base of two towers so that the tip of the towers and tip of the pole are also on the same line समझे का क्या कहा गया है कहा गया दो पोल है ये और ये ये एक दूसरे से 100 मीटर दूरी पर खड़े हैं ठीक है कहा गया इनके सीर्स को मिलाने नोक बोले तो सीर्स को मिलाने वाली रेखा पे एक टावर और खड़ा है एक चड़ी पाता है कहा गया ये छोटे टावर की छोटे टावर से खंबे की दूरी 75 फीट है यानि ये पच्चतर दिया गया है और इसकी लंबाई दी गए कितनी कितनी दी गए भाई साब 40 तो आपको बड़े टावर की उचाइन का लिए ये एच मान लिजे और इसको दीजे मिला यहां से बटे यह पराबर यह इसका लंब बटे इसका आधार यानि कि यहां से हमारा 40 x is equal to हो गया 6 x प्लस यह दर कितना हो गया 75 गुड़े 6 यानि 450 यह 34 x बराबर 450 यानि x बराबर आ जाएगा 225 बटे 17 x बराबर आ गया 225 बटे 17 ठीक है अब ध्यान दीजेगा x by 6 is equal to कहा गया चोटे टावर से खंबे के दूरी 75 ठीक है अब आपसे कहा गया है अब आपको बड़े वाले टावर की उचाई निकालनी है तो आपको पता चल गया 225 बटे 17 है यह 75 है यह 100 है अब आप कह दीजिए कि x by 6 is equal to हो जाएगा x plus 175 by h यानि h बराबर हो गया 6 into x plus 175 अपान x यानि कि यह हो गया 6 into 1 plus 175 बटे x यानि 175 बटे 225 गुड़े 17 है कि solve कर लीजिए 25 सत्ते 175 पच्चीस से काटेंगे तो यह आपका आ जाएगा 25 नवा नवा रजाएगा हाँ 9 यानि कि यह हो गया 6 into 1 plus 119 यानि कि 119 कितना हो जाएगा आपका लगभग यह आपका हो जाएगा 119 से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा 13 क्या सपास आजाएगा यानि कि आपका 13 क्या सपास यह और यह कि 14 14 चक 84 84 से थोड़ा सा बड़ा आपका आंसर जो भी आएगा वो आएगा यानि 84 से थोड़ा सा बड़ा यानि 85 फीट हो गया समझ में आ गया 85 फीट लंबे टावर की उचाई हो गई समझ में आ रहा है देखें यहाँ पर 7, 17, 119 हो गया 119 में 9 से भाग करेंगे तो 13.something आएगा 13.2 आएगा अब यहाँ पर देखें आपको पसें तो वीडियो को कर लीजेगा लाइक क्योंकि इसका 3rd और 4th पार्ट कल या परसो फोर्थ पार्ट आएगा परसो 4th पार्ट आजाएगा इसमें हम सारे 100 प्रेशन कर लेंगे और 100 प्रेशन एक से बढ़के एक प्रेशन होंगे ठीक है और हमारी जो डेली बेसिस पर क्लास मिल रही है सुभे 10 बजे अंग्रेजी की सामको 8 बजे एक्स्पेक्टेड मैस के कुश्चन की वो आपको मिलती रहेगी और आपको ऐसे ही कंटेंट देखने को मिलेंगे यहां पर क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर बहुत सारी वीडियो भी मिलें